ओम सिरीगनी सायनम दूस्तू एस्ट्रू समधन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 सितंबर सुक्रवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मेस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फायदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करीयर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियपार काईसा रहेगा और सुआस्थि की महत पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए शुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो साती सात भूमी भवन वाहन आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकोन और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजर्गों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तो साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थे आज उसमें आपको सपलत आवश्चे मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्च रकता है नोकरी के लिए दी गई प्रतियोगी परिक्षा के प्रेणाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एका गर्चित रहें आपको सपलता अवश्य ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होग और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दरसन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे राजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्ष दिमाग से आप निर्णे लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यहीं आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहे होगा इक्षित शिक्षा श और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजिदगी और गंबिरता से करना चाहिए थो अनुरंजर आदी के विर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाए के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बंद रहेगा राज की ए मामलों के कारों में बहुती आपको साफधानी बरतनी कियाव सकता है साती सात कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पड़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजुर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी के आवस्शक्ता ह अजनवी वे परिष्ट लोगों से वेवार में लेंदेन में साफधानी बरतने की आपको आवस्शक्ता है खर्चों पर भी आप नियन तर्ण रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा साती सात घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नो रहे और सैयम बना कर रखना अति आवस्शक हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दू आवमुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिक्ता पर रहेगा जीवन साथी आपकी परिस्तितियों में पूरी तरे से सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बजुर्गों क आशिरवाद वे इसने आपके आत्म विश्वास को बना कर रखेगा जिहां दोस्तों परिवार में आज सांती का बाता वरन रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर दिक खुसियां आपको आज प्रा आज आप विजय पराप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साती सात कारे छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदोड में व्यतीत होगा दोस्तों साती सात आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड मेहनत वे परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिल होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वेवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवश्चक है क्योंकि वर्तवान इस्तिति के कारण कारों के नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है। दोस्तो आप अपने सेहत की चमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक चमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे। यहां दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा। आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफ़ी उर्जावान महसूस करेंगे। साती सास दोस्तों अपने स्वास्त को और अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तों आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद दो रोटी ओपर खीर रख कर मा लक्षमी का इसमरन करते हुए गाए को खिलाएं और अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तों ऐसा करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दू अवश्य ही पूर्ण होंगी और आपके सभी कारणे बहुत यास अनिस्ती बनते चले जैंगे दोस्तों मा लक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यव झाल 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 excited